लोग डूबती हुई अर्थव्यवस्था और बढ़ती हुई महंगाई से परेशान हैं। पढ़े लिखे नौजवान बेरोजगारी से हताश हैं। किसान सड़कों पर हैं। उद्योगों के हालात भी ठीक नहीं हैं। भुखमरी, गरीबी अपने चरम सीमा पर है। दलितों, अल्पसंख्यकों, महिलाओं, आदिवासियों, मजदूरों के हालात भी बद से बदतर होते जा रहे हैं। सरकारी अस्पतालों, स्वास्थ्य सुविधाएं दम तोड़ती जा रही हैं। अकेले कोविड महामारी से चार लाख लोगों ने जान दे दी है। फिर भी हमारे देश का सबसे अहम मुद्दा बना हुआ है लव जिहाद। इस लव जिहाद के शोर ने जनता के आम मुद्दे, रोटी, कपड़ा, मकान, बिजली, पानी, सड़क, शिक्षा और और रोजगार जैसे मुद्दों को गायब ही कर रखा है। फिर भी जनता ये सवाल नहीं करती है कि आखिर क्यों हमारे देश की राजनीति वास्तविक मुद्दों से भटक कर सांप्रदायिक मुद्दों में उलझ के रह गई है। आखिर क्यों चरमराई हुई स्वास्थ्य व्यवस्था, कोविड से मरते हुए लोग चुनावी मुद्दे नहीं बनते? क्या हमारा समाज कंप्लीटली पोलराइज हो चुका है? क्या हमारा सोचने का तरीका, क्या हमारा उठना बैठना, खाना पीना, रहना सहना सब कुछ सांप्रदायिक हो चुका है? क्या हमारे देश में नैतिक राजनीति ने दम तोड़ दिया है? दोस्तों, बड़ा दुख होता है जब हम जागरूक नागरिक बनने के बजाय हम धार्मिक उन्मादी, उग्रवादी और दंगाई बनते जा रहे हैं। आज के डिस्कशन में हम समझने की कोशिश करेंगे कि लव जिहाद का मुद्दा क्या है। मेरे नज़रिए में लव जिहाद एक सोची समझी राजनैतिक रणनीति का हिस्सा है, जिसको राइट विंग ऑर्गेनाइजेशंस ने अपने राजनैतिक फायदे के लिए उछाला है। यह कहा जाता है कि एक अंतर्राष्ट्रीय षड्यंत्र चल रहा है जिसमें कुछ मुस्लिम देश, कुछ कट्टरवादी मुस्लिम संस्थाएं भारत में कुछ लोगों को फंडिंग कर रही हैं ताकि इस देश में जिहाद कायम किया जाए। जिहाद को इतना निगेटिवली पोर्ट्रे किया गया है। हिंदू समाज को अल्पसंख्यक बनाना चाहती है। मुस्लिम समाज इस देश में दोबारा मुस्लिम राष्ट्र कायम करना चाहती है। और कैसे कायम करना चाहती है? इसके लिए ये अफवाह फैलाया जा रहा है कि मुस्लिम लड़के यानी कि मुस्लिम लव रोमियोस एक सोची समझी साजिश के तहत हिंदू लड़कियों के साथ प्यार का नाटक करते हैं, उनको सिड्यूस करते हैं, उनको एल्योर करते हैं, उनको थ्रेटन करते हैं, उनका रेप करते हैं या शादी करते हैं और अंततः और आखिर में उनको अपना धर्म को परिवर्तन करने के लिए मजबूर करते हैं, यानी कि फोर्सफुल कन्वर्जन, कन्वर्जन। एक हिंदू लड़की इस्लाम धर्म को अपनाती है और ये उसके धर्म का अपनाना, उसका धर्मांतरण जो है वो उसकी अपनी मर्जी से नहीं है, इसके पीछे एक लंबी चौड़ी साजिश है। दोस्तों, मेरी नज़र में ये विचारधारा एक सोची समझी इस्लामोफोबिक राजनीतिक षड्यंत्र है। इस एजेंडा के तहत हमारे देश में हिंदू और मुसलमान के बीच की खाई को और चौड़ा करने की कोशिश की जा रही है। इस एजेंडा के तहत एक डर का, एक खौफ का माहौल क्रिएट करने की कोशिश है ताकि हिंदू समाज मुस्लिम समाज से नफरत करे। दोनों समाजों के बीच में, दोनों लोगों के बीच में एक अविश्वास का माहौल हो, एक दूसरे पर भरोसा न करें। यह इस तरह की सियासत है। राजनीतिक पार्टियों से उम्मीद नहीं है कि वो कभी भी सांप्रदायिक सौहार्द की बात करेंगे, कभी सांप्रदायिक समस्याओं को हल ढूंढने के लिए एक नया नक्शा लेके आएंगे, एक नया योजना, एक तरीका लेके आएंगे। ये राइट विंग ऑर्गेनाइजेशंस या कोई भी दक्षिणपंथी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो मुस-, मुस्लिम दक्षिणपंथी ऑर्गेनाइजेशन ही क्यों ना हो, इन दोनों समूहों के, इन दोनों धार्मिक समुदायों के दक्षिणपंथी ऑर्गेनाइजेशन ये नहीं चाहते कि दोनों धार्मिक समुदाय एक दूसरे के साथ मेल मिलाप रखें, एक दूसरे के साथ एक बेहतर रिश्ता रखें। इन दोनों का मकसद ये है कि इन दोनों के बीच में एक पोस्टपोनमेंट ऑफ कम्युनिकेशन हो। तो इसलिए मैं ये मानता हूं कि लव जिहाद का मुद्दा एक अफवाहवादी विचारधारा है जिसके इस राइट विंग ऑर्गेनाइजेशंस ने एक पूरी एक ऑर्गेनाइज तरीके से गली कूचों, मोहल्लों, गांवों, कस्बों में फैला रहे हैं ताकि ये समाज धार्मिक तौर पर उत्तेजित हो जाए, एक सांप्रदायिक उत्तेजना का माहौल क्रिएट हो, एक गुस्सा का माहौल क्रिएट हो, जिसका राजनीतिक पार्टियां वो राइट विंग political पार्टीज को मिल सके। लव जिहाद का मुद्दा, इसके तहत कुछ डर कायम किए जा रहे हैं। इसमें डर यह है कि अगर हिंदू समाज के अंदर चेतना नहीं जागी, अगर वो पॉलिटिकली कॉन्शियस नहीं हुए, तो ये मुस्लिम समाज एक साजिश के तहत उनको अल्पसंख्यक बना देंगे, उनको अपने ही देश में। ये हिंदुस्तान को एक मुस्लिम राष्ट्र बना देंगे। एक मेजॉरिटेरियन विक्टिमहुड का आइडिया पेश करने की कोशिश है। यह एक तरह की कोशिश है जिससे यह साबित कर किया जा सके कि मुस्लिम समाज कभी बेहतर नहीं हो सकती, कभी वो देश के हित में नहीं सोच सकती है। यह भी कहा जा रहा है कि मुस्लिम सिविलाइजेशन जो है वो हिंदू सिविलाइजेशन के लिए खतरा है। मेरे नज़रिए में यह सरासर गलत है और यह कोई नया नज़रिया नहीं है। हिंदुस्तान में जब जब चुनाव होते हैं सांप्रदायिक मुद्दे आकर के खड़े हो जाते हैं। हमने देखा है आज़ादी से पहले भी और आज़ादी के बाद भी, और ख़ास तौर से हमारे देश में लव जिहाद का मुद्दा 2009 से चल रहा है। केरल में इसकी शुरुआत हुई थी और कोस्टल रीजन कर्नाटका में भी इसकी शुरुआत हुई थी। केरला कैथोलिक बिशप काउंसिल ने अक्टूबर 2009 में एक शिकायत की कि उनके साढ़े चार हजार लड़कियां उनकी गायब हैं, मिसिंग हैं। उसी तरीके से कर्नाटका में हिंदू जनजागृति समिति ने एक मुद्दा उठाया कि यहां पर तीस हजार हिंदू लड़कियों को कन्वर्ट कर दिया गया हिंदू धर्म से इस्लाम धर्म में। लेकिन मैं फिर भी कहता हूं कि यह मुद्दा एक अफवाहवादी मुद्दा है, एक एजेंडा है, एक रणनीति, क्योंकि जो दक्षिणपंथी संस्थाएं हैं इनके पास देश के आर्थिक, सामाजिक और राजनैतिक मुद्दों पर, समस्याओं पर इनके पास कोई जवाब नहीं है, उनके पास कोई रोड मैप नहीं है, उनका सॉल्यूशन नहीं है। इसलिए ये हमेशा सांप्रदायिक, सांस्कृतिक और धार्मिक मुद्दे को, धार्मिक उत्तेजना को बढ़ाते रहते हैं। लव जिहाद का मुद्दा एक राजनैतिक रणनीति है। 2009 से लेकर के 2021 तक पुलिस का इन्वेस्टिगेशन हुआ, सीआईडी का इन्वेस्टिगेशन हुआ, एसआईटी का इन्वेस्टिगेशन हो चुका है, एनआईए का इन्वेस्टिगेशन हो चुका है, अदालतें इस पर टिप्पणियां कर चुकी हैं, पार्लियामेंट में खुद हमारे सरकार ने कहा है कि लव जिहाद जैसा कोई मुद्दा नहीं है, एक प्रोपेगेंडा है। स्टेट के लेजिस्लेटिव असेंबलीज में इस बात को नकारा जा चुका है। फिर भी इस मुद्दे को हमेशा हवा दी जा रही है। वजह राजनीति के अलावा और कोई चीज नहीं है। क्यों राजनीति? मैं इसको कहता हूं ये इलेक्टोरल डिविडेंड का मैटर है कि जब भी चुनाव होता है, जब भी हमारे देश में या किसी राज्य में सर चुनाव होता है, लव जिहाद जैसे मुद्दे आ जाते हैं। और 2009 के बाद से ऐसा कोई चुनाव नहीं हुआ, ऐसे उन चुनाव में ऐसी कोई स्पीचेस नहीं हुई दक्षिणपंथी संस्थाओं के द्वारा जिसमें लव जिहाद जैसे सांप्रदायिक मुद्दों को उछाला नहीं गया है। दोस्तों, आज हम देखते हैं कि कई बीजेपी शासित राज्यों में, बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में एक नया हंगामा खड़ा हुआ है कि लव जिहाद को रोकने के लिए कानून बनाएंगे। उत्तर प्रदेश ने 2020 में, नवंबर 2020 में एक कानून, एक ऑर्डिनेंस पास किया जिसको prohibition of unlawful religious conversion ordinance कहते हैं। और उस पर हंगामा कहा गया कि यह कानून लव जिहाद पर शिकंजा कसेगा। पूरी कानून में कहीं भी लव जिहाद का जिक्र नहीं है। ठीक उसी तरीके से मध्य प्रदेश ने दिसंबर 2020 में फ्रीडम ऑफ रिलीजियस ऑर्डिनेंस लेकर के आए। हरियाणा और कर्नाटका कह रहे हैं कि हम भी इसकी तैयारी कर रहे हैं। इससे पहले उत्तराखंड में फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट 2018 आया। हिमाचल प्रदेश में भी फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट आया 2019 में। इन तमाम जो लॉज हैं, जो कानून हैं, उनका एक मकसद है कि एक देश में एक माहौल बनाया जाए जिसमें यह साबित किया जाए कि यह सरकारें लव जिहाद को लेकर के कितनी सीरियस हैं। अभी हाल ही में अप्रैल में 2021 में गुजरात असेंबली ने भी अपने पुराने कानून फ्रीडम ऑफ रिलीजन एक्ट 2003 में कुछ संशोधन किया और उन्होंने कहा कि कोई भी फोर्सफुल कन्वर्जन होगा शादी के लिए काफ़ी स्ट्रांग पनिशमेंट दिया जाएगा। हंगामा है क्यों बरपा? आयरनी देखिए कि हमारे देश में एक एंटी कन्वर्जन लॉज है जो 1967 से ऑपरेट कर रहा है, फिर भी उत्तर प्रदेश ने, मध्य प्रदेश ने, उत्तराखंड ने, हिमाचल ने, गुजरात ने नए कानून लेकर के आए हैं। इन कानूनों को ऑलरेडी Supreme Court में चुनौती दिया जा चुका है। मेरे नज़र में ये सारे कानून अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं, जो आर्टिकल 21 के खिलाफ है, जो right to life and liberty है उसके खिलाफ है। क्योंकि कई सारे जजमेंट में, चाहे वो Supreme Court हो, चाहे वो स्टेट हाई कोर्ट्स हो, वो इस बात को कह चुकी हैं कि right to choose a partner for marriage is a part of right to life and liberty. अभी के जो कानून है या चाहे लव जिहाद का जो एजेंडा है, ये खास तौर से ये खास तौर से ये पुरुष पुरुष प्रधान समाज के वर्चस्व को कायम रखने के लिए लाया गया है। ये मान लिया जाता है कि विमेन के पास अपनी कोई एजेंसी नहीं है। They can not choose their partners, they can not take right decisions, they can not make right choices. और ये तमाम कानून देश में सांप्रदायिक राजनीति को और नफरत के माहौल को बढ़ावा देंगे। और आखिर में यही कहना चाहूँगा कि लव जिहाद एक सोची समझी राजनैतिक रणनीति का हिस्सा है, जिसका इस्तेमाल राइट विंग ऑर्गेनाइजेशन अपने राजनैतिक फायदे के लिए करना चाहते हैं, ताकि हिंदुस्तान का समाज धार्मिक तौर पर पोलराइज हो सके और उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिल सके।
जागरूक बनिए, सवाल करना सीखिए, ये हमारी जिम्मेदारी है देश के प्रति, संविधान के प्रति, अपने लोगों के प्रति। शुक्रिया, अपना ख्याल रखिए, फिर मिलेंगे किसी और मुद्दों के साथ नेक्स्ट वीडियो।